नमस्कार, Waqt India के सभी दर्शकों का स्वागत है। Jammu Kashmir के लोगों को आने वाले 24 से 48 घंटे तक सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि मौसम विभाग की तरफ से इस तरह की एक एडवाइजरी जारी की गई है जिसमें यह कहा गया है कि आने वाले 24 से 36 घंटे जो हैं वो भारी रह सकते हैं, खास तौर पर Jammu खित्ते पर। और इसको लेकर बाकायदा एक एडवाइजरी कॉपी जो है वो रिलीज़ की गई है। एडवाइजरी की कॉपी इस समय आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें साफ तौर पर लिखा लिखा हुआ है कि लाइट, मॉडरेट और हैवी, कई जगह पर लाइट रेनफॉल हो सकती है, कई जगह पर मॉडरेट और कई जगह पर हैवी रेनफॉल जो है Jammu प्रोविंस के इलाके में हो सकती है, जिसको देखते हुए खासतौर पर Jammu श्रीनगर नेशनल हाईवे पर या फिर जो ऊंचे पहाड़ी वाले इलाके हैं वहां ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है। इस पूरे आ, इस इस पूरे आ, मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मेट्रो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के डायरेक्टर सोनम लोटस जी इस समय जुड़े हुए हैं, उनसे ज़्यादा कुछ जानकारी लेते हैं। सोनम जी, सबसे पहले Waqt India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, मैं आपसे जानना चाहूँगा सर कि क्या कुछ एडवाइजरी जारी की गई है और आने वाले 24 से 48 घंटे जो Jammu प्रोविंस के लिए रहेंगे, आ, किस तरह की सावधानी बरतनी होगी लोगों को?
जी शुक्रिया, थैंक यू। जैसे आपने बिल्कुल सही फरमाया है कि अभी अगले वाले आने वाले 24 से लेके 36 घंटा है, यानी 36 या 48 घंटा, यानी कल 26 और सत्तर कल और परसों के बीच में Jammu के Jammu Kashmir के काफी जगहों पे दरमियाने से दरमियाने दर्जे की बारिश होने का संभावना है, क्योंकि मानसून जो है काफी एक्टिव, मानसून एक्टिव बना हुआ है, जिसकी वजह से बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी दोनों की दोनों से मॉइस्चर जो है पानी की नमी जो मॉइस्चर अभी सप्लाई हो रहा है, जिसकी वजह से चंद जगहों पे जैसे कुछ चंद जगहों पे भारी बारिश भी होने का संभावना है, जो कि मानसून हर मानसून में आता है।
जी।
हमारा हमने एक वेदर एडवाइजरी, एक काइंड ऑफ वेदर वार्निंग हमने जारी की है।
जी।
ये लोगों को डराने के लिए नहीं किया है, ये तो लोगों को एक चेतावनी है सावधान बरतने के लिए।
हम्म। जी।
नहीं, हम ये नहीं कहेंगे कि आ, आप काम रोको, आप मत जाओ इधर उधर, आप जाइए, आप नॉर्मल काम करें, इसमें कोई वो नहीं है, पर सावधानी रखना है, क्योंकि मानसून के टाइम पे हमेशा बरसात के मौसम में बारिश एकदम होती है, थोड़ी सी देर में देर के लिए होते हैं, तेज बारिश होती है, जिसकी वजह से जो लो लाइंग जो एरिया है वहाँ पे एक तो वाटर लॉगिंग हो सकता है, वाटर लॉगिंग से भी ज्यादा जो है स्लोप एरिया है वहाँ पे एकदम फ्लैश फ्लड टाइप, एक छोटी थोड़ी देर के लेकिन तेज फ्लैश फ्लड आ जाते हैं, क्योंकि काफी टाइम से बारिश हुआ है तो जो सोइल है पूरा फुली सैचुरेटेड है, जो हमारे जो एक्सपेरिमेंटल मॉडल मॉडल से उसके हिसाब से।
हम्म। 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 जी जी। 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 जी।
तो हमने ये लोगों को ये नहीं कहा कि आप बाहर मत जाइए, काम मत रोकिए, आप नॉर्मल काम जो जिस हिसाब से प्रोटोकॉल के हिसाब से कोविड प्रोटोकॉल को मद्देनजर रखते, जैसे गवर्नमेंट का इंस्ट्रक्शन है उसको स्ट्रिक्ट अप्लाई करके अपना नॉर्मल काम करिए, कहीं जाना, लेकिन सावधान बरतने की बहुत जरूरत है, क्योंकि कभी अभी देखिए अकाल भी मड स्लाइड हुआ था चंद जगहों पे, जिसकी वजह से काफी नुकसान पड़े।
जी। जी। जी।
तो ऐसा ना हो, लोगों को जो भी आप काम करने अगले दो तीन दिन सावधानी के साथ काम करना है, क्योंकि दो तीन दिन भारी बारिश होने का संभावना है। चंद जगहों पे दरमियाने दर्जे के बारिश होंगे, चंद जगहों पे हल्की भी हो सकता है, लेकिन कुछ जगहों पे heavy rainfall, heavy to very heavy rainfall भी हो सकते हैं, ऐसा लग रहा है। तो लेकिन एग्जैक्ट कहना बहुत मुश्किल है कि इस जगह पे मतलब एक पर्टिकुलर जगह, एक पिन पॉइंट स्पेसिफिक बोलना कि इस जगह पे बारिश आएंगे, क्योंकि इतना आसान काम नहीं है।
हम्म।
पर जितना हमसे हो सका हम इन, इसको कॉन्स्टेंटली मॉनिटर कर रहे हैं, आप तक पहुंचाएं, लोगों तक हम टाइम टू टाइम अपडेट करते रहेंगे।
जी।
लोगों को हमारा ये सिर्फ सावधान बरतने के लिए है कि डराने के लिए नहीं है।
जी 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 लोटस जी, मैं आपकी आपकी बात बिल्कुल समझ सकता हूं कि ये लोगों को अवेयर अवेयर करने के लिए एक एडवाइजरी जो है वो जारी की गई है ताकि लोगों का नुकसान ना हो सके, लोग सावधानी बरत सके। लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि जो Jammu श्रीनगर नेशनल हाईवे का स्ट्रेच है, खासतौर पर रामबन से लेकर जो बनिहाल के बीच में स्ट्रेच है, वहाँ पर हमने पिछले कई दिनों से देखा इंटेंस रेनफॉल की वजह से वहाँ पर कई जगह लैंडस्लाइडिंग आई है, कई जगह शूटिंग स्टोन आई है। तो आने वाले बत्तीस से छत्तीस से अड़तालीस घंटे अगर और ज़्यादा इंटेंस रेनफॉल होगी तो इसका मतलब वहां पर लैंडस्लाइडिंग के चांसेस भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
नेचुरली वो वहाँ तो अगर तेज बारिश होगा तो वहाँ चांसेस भी है, प्रोबेबिलिटी सत्तर फीसदी ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे लैंडस्लाइड वगैरह आए, क्योंकि वो जगह ही ऐसा है, थोड़ा सा बारिश होने से भी लैंडस्लाइड।
हम्म। जी।
हम ये नहीं कहा कह रहे कि आप मत जाए, अपना प्लान बनाए, लेकिन एहतियात जो एडमिनिस्ट्रेशन जैसे ट्रैफिक पुलिस वाला जैसे वो अपना हिदायत के हिसाब से वो कंट्रोल कंट्रोल मैनर में छोड़ते उसको पालन करे। वो अपने ये अपने लोगों के सावधानी के लिए, सेफ्टी के लिए बता रहा है। ये हमने ये एडवाइजरी जो है कि कोई सेंसेशनल का, कोई एक सेंसेशन करने के लिए, कोई खबर बनाने के लिए नहीं के लिए, के लिए ये एक ऐसे बंद है लोगों के साथ, लोगों लोगों को सुरक्षित किए, क्योंकि हमारे लोगों का जो है सुरक्षा, जान माल का सुरक्षा देना हमारे लिए बहुत जरूरी है।
नहीं नहीं जी बिल्कुल। सोनम जी, ये भी जानना चाहूँगा कि इस एडवाइजरी को आपने प्रशासन के साथ भी शेयर किया होगा, तो क्या कुछ प्रशासन की तरफ से भी निर्देश दिए गए हैं एसडीआरएफ और एनडीआरएफ को स्टैंड बाय रहने के लिए, अगर कहीं कुछ स्थिति बिगड़ती है तो वहां पर सावधानी बरती जा सके?
बिल्कुल
तो इस समय हमारा संपर्क जो है वो सोनम लोटस जी से टूट गया है, हम दोबारा संपर्क करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो हम आपको एडवाइजरी, फिर एक बार एडवाइजरी की कॉपी आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये वो एडवाइजरी की कॉपी है जिसमें साफ तौर पर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने लिखा है कि आने वाले 26 और 27 यानी कि 36 से 48 घंटे तक का जो समय होगा वो Jammu प्रोविंस पर भारा पर, भारी रह सकता है। और निश्चित रूप में जिस तरह से पिछले 2-3 दिनों से रात के समय में आप देख रहे हैं कि तेज मूसलाधार बारिश का सामना Jammu के लोगों को करना पड़ रहा है, दिन में हल्की फुल्की फुहार हो रही है, लेकिन इन सब लगातार हो रही भारी बारिश के चलते जो है वो पहाड़ों में नमी हो चुकी है। नदी नाले जितने भी हैं, चाहे चेनाब दरिया की बात कहें, चाहे हम तवी नदी की बात कहें या फिर उज्ज दरिया की बात कहें, बसंतर रिवर की बात करें, जितने भी दरिया यहाँ पर पड़ते हैं वो इस समय अपने नॉर्मल फ्लो से ज़्यादा तेज़ी से बह रहे हैं। उनमें पानी की संख्या जो है, मात्रा जो है वो बढ़ी है और फ्लैश फ्लड भी देखने को कई जगह पर जो है वो मिली है। और ये आप तस्वीरें जो आप देख रहे हैं कि आज रामबन के इलाके में किस तरह से लैंडस्लाइड हुआ है और आज सुबह की ये तवी नदी की तस्वीरें आप इस समय आप देख रहे हैं कि किस तरह से तवी नदी जो है अपने पूरे उफान पर थी और काफ़ी ज़्यादा पानी जो है उस तवी नदी में देखे, देखने को मिला। हालांकि ये तवी नदी बिल्कुल शांत रहती है, लेकिन जब बरसात तेज होती है तो अपना रौद्र रूप धारण कर कर ये कटाव की तरफ बढ़ती है। 2014 में हमने इसी तरह से देखा और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं रामबन में, जहां पर लैंडस्लाइड की वजह से रोड का पूरा का पूरा हिस्सा जो है वो बहकर खाई में चला गया है। अब इसे दुरुस्त करने में काफ़ी समय लग सकता है। इसी बीच Jammu श्रीनगर नेशनल हाईवे को जहां 3 दिन के बाद कल खोला गया था, कुछ एक फंसी हुई गाड़ियों को निकालने की कोशिश की गई थी, कुछ एक क्लियरेंस भी हुई थी, लेकिन रात को फिर जो है इस तरह से बारिश हुई और बारिश में ये पूरा का पूरा हिस्सा जो है वो धस गया और जिससे पूरे का पूरा रोड जो है वो टूट गया है। वहीं रियासी में जो है एक कच्चा मकान लैंडस्लाइड के चलते जो ऊपर से मिट्टी खिसकी उसमें दब गया, जिसमें कई लाइव स्टॉक जानवर जो हैं उनकी मौत हुई है। एक लेडीज और एक बच्चा जो है वो उसमें दब गए थे, हालांकि रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर चलाया गया। तो इस तरह की कई खबरें जो हैं वो रियासत के अलग अलग हिस्सों से आ रही हैं, Jammu Kashmir के अलग अलग हिस्सों से आ रही हैं। पुंछ में जो पुलस दरिया पर दरिया है वो काफ़ी ज़्यादा उफान पर इस समय है। इसी तरीके से राज्य में खास तौर पर जो Jammu प्रोविंस के अंदर इलाके पड़ने वाले जो इलाके हैं वहां पर इस समय फ्लैश फ्लड का ज़्यादा खतरा बना हुआ है, क्योंकि लो लाइन इलाकों में जब बारिश होती है तो तेज़ी के साथ पानी आता है और उसका नुकसान बेहद ज़्यादा होता है। हालांकि यहाँ पानी रुकता नहीं है। वहीं अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो Kashmir घाटी में इस समय ड्राई स्पेल चल रहा है। पिछले 2-3 महीने से इक्का दुक्का ही बारिश हुई है, इसीलिए वहाँ पर किसी तरह की अभी चिंता की बात नहीं है, लेकिन मानसून का सीजन जिस तरह से चल रहा है, निश्चित रूप में सावधानियां वहां भी बरती जा रही हैं। सावधानियां Jammu के इलाके, जो Jammu प्रोविंस का इलाका है, वहां भी बरता जा रहा, वहां भी बरती जा रही है और कोशिश यही की जा रही है कि कुदरत की जो ये मार होगी, कुदरत की जो ये आपदा होगी, उससे कम से कम नुकसान हो सके लोगों का। हालांकि किसी तरह की जान माल का नुकसान ना हो, ये सबसे बड़ी प्राथमिकता सरकार और प्रशासन के लिए रहेगी और इसीलिए एहतियातन फिलहाल Jammu श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग को बंद रखा गया है, उसे दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन लगातार हो रही भारी बारिश के चलते कई मुश्किलों का सामना प्रशासन को यहां पर करना पड़ रहा है। वहीं अब ये एडवाइजरी निश्चित रूप में उनकी परेशानियों को और बढ़ा सकती है, क्योंकि अब जिस तरह से आने वाले 36 से 48 घंटे तक भारी बारिश से मध्यम से भारी बारिश की जो अंदेशा मौसम विभाग की तरफ से जो है वो लगाया गया है, वो अंदाज़ा लगाया गया है, तो उसको देखते हुए कई तरह की सावधानियां बरतनी होंगी। और इसीलिए लो लाइन इलाका जो है, तवी नदी के आसपास रहने वाले इलाके में जो लोग हैं उनको पहले ही एडवाइजरी जारी की गई है और उनको कहा गया है कि वो नदी के बीच में किसी भी कीमत पर ना जाए, वरना उनकी जान जो है वो मुश्किल में फंस सकती है। और ऐसे में प्रशासन भी उनकी जो है वो मदद करने के लिए आएगा तो ज़रूर, लेकिन समय लग सकता है और काफ़ी मुश्किलों का सामना उनके परिवार को करना पड़ सकता है। तो Waqt India की ये अपील है कि जो लोग लो लाइन इलाके में रहते हैं, जहां पर अंदेशा है कि पानी वहां पर जमा हो सकता है, वहां फ्लैश फ्लड आ सकता है, वहां से वो सुरक्षित सुरक्षित अपने आप को रखें और कहीं अगर ज़रूरत हो तो ऊंचे ऊपर वाले इलाके की तरफ शिफ्ट कर जाएं और तवी नदी के बीच में खास तौर पर, या फिर बसंतर नदी के बीच जो सांबा में पड़ता है या उज्ज जो कठुआ में पड़ती है, इस नदी के बीच में बिल्कुल भी ना जाए, चाहे वो रेत लेने वाले हों, चाहे वो टिप्पर वाले हों, ट्रैक्टर वाले हों, वो बिल्कुल भी ना जाए, क्योंकि अगर वो लोग इस तरह से अंदर जाएंगे तो निश्चित रूप में उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। बाकी की अन्य खबरों के लिए आप जुड़े रहें Waqt India के साथ। नमस्कार।